जैसा कि आप सभी जानते हैं, पिछले वर्ष हमने अपनी आज़ादी के 75 वर्ष कंप्लीट किए हैं। हमारे देश की आज़ादी को 75 वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं। इसी उपलक्ष्य में Government of India की तरफ से Create for India नाम के एक इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया है। Government of India के इस इनिशिएटिव में आप भी जुड़ सकते हैं, आप भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। किन किन लोगों को यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है और कैसे आप Government of India के Create for India initiative के साथ में जुड़ सकते हैं, यही मैं आपको आज की इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे दबाकर सेट कर लीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन ईजिली आप तक पहुँच पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो Government of India के Create for India initiative के साथ में जुड़ने के लिए सबसे पहले आपको इस वाली वेबसाइट पे आना होगा। इस वेबसाइट पे आने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप इस वाले यूज़र इंटरफेस पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद ऊपर ही आपको अप्लाई now का बटन मिल जाता है। अप्लाई कैसे करना है वो भी मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, लेकिन पहले यहाँ पे आपको Create for India initiative के बारे में जानकारी लेना जरूरी है। उसके लिए यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको about create for India a mygov initiative के बारे में कंप्लीट जानकारी दी गई है। आप चाहे तो इसे हिंदी में भी ट्रांसलेट करके रीड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बताया गया कि अगर आप एक सोशल मीडिया कंटेंट क्रिएटर हैं, फिर चाहे आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हो, ट्विटर यूज़ करते हो, या फिर आप यूट्यूब पे काम करते हो, उस पर कंटेंट क्रिएट करते हो, या फिर अन्य किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए आप कंटेंट क्रिएट करते हो, तो यहाँ पे आप Government of India के इस Create for India initiative के साथ में जुड़ सकते हैं, अपनी भागीदारी दे सकते हैं। यहाँ पे आपको और भी जानकारी दी गई है जिसे आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं। यहाँ पे आप लिखा देख पाएंगे, your content can help build the India for our dreams. हमारे सपनों का भारत बनाने के लिए आपका कंटेंट यहाँ पे मदद कर सकता है। आप किसी भी तरीके का कंटेंट क्यों ना बनाते हो, किसी भी कैटेगरी का कंटेंट क्यों ना बनाते हो, यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपको किस तरीके से करना है उसके लिए यहाँ पे आपको अप्लाई now का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे, जिसमें आपको अपने mygov पोर्टल की जो लॉगिन डिटेल है वो एंटर करके लॉगिन कर जाना है। अगर आपने mygov पोर्टल पे पहले अकाउंट क्रिएट नहीं कर रखा है तो यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है, रजिस्टर now का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपनी कुछ बेसिक डिटेल फिल करनी है, जैसे कि अपना फुल नेम, अपनी ईमेल आईडी, आपकी कंट्री यहाँ पे देखने को मिलेगी, अपना मोबाइल नंबर, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, साथ ही साथ अपना जेंडर यहाँ पे एंटर करेंगे और यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी लॉगिन डिटेल एंटर करनी है और लॉगिन कर जाना है। उसके बाद में यहाँ पे आप नेक्स्ट पेज में आ जाएंगे, जिसमें आपको आपका नेम और मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। तो ये दोनों कॉलम आपको फिल नहीं करने हैं। यहाँ पे आपको आना है जिसमें आपको अपनी एक ईमेल आईडी देनी है। उसके बाद में आपका जो इंस्टाग्राम अकाउंट है उसका जो यूज़र नेम है, उसका अकाउंट का नेम यहाँ पे आपको एंटर कर देना है, या फिर अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का जो भी लिंक है वो यहाँ पे आपको दे देना है। आपको यहाँ पे बताना है कि आपके इंस्टाग्राम पे कितने फॉलोवर हैं। अगर 500 है तो यहाँ पे आपको 500 टाइप करना है। अपने फॉलोवर की संख्या यहाँ पे आपको दे देनी है। अगर आप ट्विटर वगैरह यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपको अपने ट्विटर अकाउंट का नेम देना है, साथ ही साथ यहाँ पे आपको ट्विटर पे आपके कितने फॉलोवर हैं उनकी संख्या बतानी है। अगर आप ट्विटर यूज़ नहीं करते हैं तो यहाँ पे आप इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है। अगर आप पॉडकास्ट वगैरह यूज़ करते हैं तो यहाँ पे उसका लिंक आप दे सकते हैं।
लास्ट में यहाँ पे आपको यूट्यूब हैंडल का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप यूट्यूब पे काम करते हैं, यूट्यूब वीडियो क्रिएटर हैं, तो यहाँ पे आपको अपने यूट्यूब चैनल का लिंक देना है। उसके बाद में यहाँ पे लास्ट में आपको कैटेगरी ऑफ कंटेंट को सिलेक्ट करना है। जिस भी सोशल मीडिया पे आप कंटेंट Create करते हैं, जैसे कि मान लीजिए इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे, पॉडकास्ट पे या फिर यूट्यूब पे, तो यहाँ पे किस कैटेगरी में आप अपना कंटेंट Create करते हैं। यहाँ पे जब आप ड्रॉप डाउन मेनू को ओपन करेंगे तो आपके सामने कैटेगरी को सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है। आप एक से ज़्यादा कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कैटेगरी आपको वही सिलेक्ट करनी है जिसके बारे में आप कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं। यानी कि अगर आप इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब पे कंटेंट बनाते हैं या फिर पॉडकास्ट पे कंटेंट बनाते हैं तो किस तरीके का कंटेंट वहाँ पे आप बनाते हैं उसकी कैटेगरी आपको सिलेक्ट कर लेनी है। इतना सब करने के बाद में यहाँ पे आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका ये रजिस्ट्रेशन यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा और यहाँ पे आप Government of India के Create for India Initiative के साथ में जुड़ जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे आप Government of India के Create for India Initiative के साथ में जुड़ सकते हैं। अगर आप किसी भी तरीके के कंटेंट क्रिएटर हैं, वीडियो क्रिएटर हैं, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, पॉडकास्ट पे या फिर यूट्यूब पे कंटेंट Create करते हैं तो यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो, ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो comment बॉक्स में जाके आप लिख सकते हैं। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे भी डायरेक्ट मैसेज करके आप वहाँ पे अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।